गुड मॉर्निंग दोस्तों, मेरा नाम ABHINAV TIWARI है और स्वागत करता हूं आपका मेरे चैनल ABHINAV TIWARI VESTIGE में। दोस्तों, आज हम आपसे जिस प्रोडक्ट के बारे में बात करेंगे वह प्रोडक्ट हमारे शरीर के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो कि पूरे विश्व में सबसे सस्ता और सबसे आसानी से मिलने वाला प्रोडक्ट है। वह प्रोडक्ट है Vitamin D, क्योंकि हम इसे सनलाइट से भी ले सकते हैं, लेकिन क्या हमारी बॉडी इसको ले पाती है या नहीं, आइए जानते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लें, क्योंकि मैं vestige related video regularly upload करता हूं। दोस्तों, पूरे विश्व में सबसे सस्ता और सबसे आसानी से मिलने वाला अगर कोई विटामिन है तो वह है Vitamin D, क्योंकि यह हमें सनलाइट से यानी कि सूर्य की रोशनी से प्राप्त होता है। फिर भी इंडिया में लगभग 80% लोग Vitamin D की कमी से ग्रसित हैं। हमारे देश में सूरज की रोशनी की कोई दिक्कत नहीं है, यह हमें भरपूर मिलता है, लेकिन फिर भी 80% लोग Vitamin D की कमी से ग्रसित हैं। ऐसा हमारे बिजी लाइफ स्टाइल की वजह से होता है। अब आप सोच रहे हैं कि अगर Vitamin D की कमी हो भी जाए तो दिक्कत क्या है। दोस्तों, आप तो जानते ही हैं कि हमारे शरीर की हड्डियां ही हमारे शरीर को मजबूती प्रदान करते हैं और यह हड्डियां कैल्शियम से बनी होती हैं और हम जो भोजन करते हैं उसमें मौजूद कैल्शियम को आंतों में से अवशोषित करके हमारी हड्डियों तक पहुंचाने का काम करता है Vitamin D. अगर हमारे शरीर में Vitamin D की कमी है तो हम भोजन करते हैं उसमें से कैल्शियम अवशोषित नहीं हो पाएगा और हमारे खाए हुए भोजन में मौजूद कैल्शियम मल के रास्ते बाहर निकल जाएगा, यानी उसका फ़ायदा हमें नहीं मिल पाएगा। और दोस्तों, हमारे शरीर में ब्लड के फ्लो होने के लिए प्रतिदिन एक फिक्स अमाउंट में कैल्शियम हमारे ब्लड को चाहिए होता है। और अगर आपका भोजन में पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम है और आपको Vitamin D की कमी नहीं है, तब तो आराम से डेली भोजन से कैल्शियम अवशोषित होकर ब्लड को मिलता रहेगा। लेकिन अगर हमारे भोजन में कैल्शियम कम हुआ या Vitamin D कम हुआ तो रोज़ हमें जितना कैल्शियम चाहिए उतना नहीं मिल पाएगा और नतीजा क्या होगा कि रोज़ हमारी हड्डियों में से उतना कैल्शियम निकल निकल कर खून में मिलता रहेगा। कुछ टाइम बाद आपकी हड्डियां कमज़ोर और बहुत कमज़ोर हो जाएगी। अगर आपके शरीर में Vitamin D की कमी होती है तो कुछ खास लक्षण नज़र आते हैं। वह है कि अगर आपकी पीठ और हड्डियों में हर समय दर्द रहता है, मांसपेशियों में दर्द रहता है, तो यह Vitamin D की कमी के कारण होता है।
Vitamin D की कमी से आपकी बोन डेंसिटी भी कम हो जाती है, जिससे हड्डियों में फ्रैक्चर होने की संभावना बहुत अधिक बढ़ जाती है। इसमें व्यक्ति को हड्डियों और मांसपेशियों में लगातार दर्द महसूस होने लगता है। महिलाओं में कमर दर्द की समस्या अक्सर सुनने को मिलती है। यह Vitamin D की कमी से होता है। अगर आपके शरीर में Vitamin D की कमी है तो आपको इम्यूनिटी कमज़ोर होती चली जाती है, जिसके कारण आप हमेशा थकान महसूस करते हैं। अगर आप सही डाइट ले रहे हैं और रात में सात आठ घंटे की नींद लेने के बाद भी आपको थकान महसूस हो रही है तो यह Vitamin D की कमी के कारण हो सकता है। दोस्तों, अगर आपको कहीं चोट लग जाती है लेकिन उस चोट को ठीक होने में ज़रूरत से ज़्यादा समय लगता है तो यह भी शरीर में Vitamin D की कमी के कारण हो सकता है। अगर आपको हर वक्त डिप्रेशन और एंजाइटी महसूस होती है और आपका मूड बात बात पर ख़राब हो जाता है तो यह Vitamin D की कमी की वजह से भी हो सकता है। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा गिर रहे हैं तो यह Vitamin D की कमी के कारण हो सकता है। दोस्तों, Vitamin D की कमी से आपको कैंसर होने का खतरा, ब्लड प्रेशर का खतरा, शरीर में झुर्रियाँ, डायबिटीज़ का होना और अगर आपका वज़न भी तेज़ी से बढ़ रहा है तो यह भी Vitamin D की कमी का कारण हो सकता है। तो दोस्तों, अगर आपको इन सभी लक्षणों में से कोई भी लक्षण दिखाई दे रहा है तो आप समझ जाइए कि आपको Vitamin D की कमी है। अब आइए जान लेते हैं कि किन लोगों में Vitamin D की कमी होती है। दोस्तों, Vitamin D की कमी आमतौर पर पोषण की कमी है, जो हर तीसरे इंसान में देखी जा सकती है या उन लोगों में ज़्यादा देखी जाती है जो सूरज की रोशनी में कम बैठते हैं, जो ज़्यादातर बंद कमरों में रहते हैं, उन्हें शुद्ध वातावरण नहीं मिल पाता। इसके अलावा जो लोग डेयरी उत्पाद जैसे कि दूध, दही, मक्खन, घी, पनीर आदि बहुत ही कम खाते हैं या एकदम नहीं खाते हैं, उनमें भी Vitamin D की कमी पाई जाती है। जो लोग बीमारी की वजह से बाहर नहीं निकल पाते या जो लोग नाइट शिफ्ट में ड्यूटी करते हैं, उन्हें भी Vitamin D की कमी हो सकती है। इसी के साथ गर्भवती महिलाएँ तथा शाकाहारी लोग जो अपने आहार में पोषण से भरपूर चीज़ों को शामिल नहीं करते और उनके शरीर में भी Vitamin D की कमी पाई जाती है। Vitamin D की कमी उन लोगों में भी होती है जो Vitamin D से भरपूर आहार तो लेते हैं, लेकिन उनका शरीर उसे विटामिन को नहीं ले पाता। दोस्तों, शरीर को केवल दस फीसदी Vitamin D ही भोजन में मिलता है, जबकि नब्बे फीसदी सीधे सूरज की रोशनी से मिल जाता है। अगर आप Vitamin D युक्त खाद्य पदार्थ खाते हैं तब भी आपको Vitamin D की कमी का खतरा बना रहता है, क्योंकि केवल आहार के माध्यम से Vitamin D की पूर्ति शरीर में नहीं की जा सकती। अगर आपको Vitamin D की कमी है तो आप कम से कम 40 मिनट तक धूप में रोज़ बैठना चाहिए। इसके अलावा आप अपनी भोजन में Vitamin D से भरपूर फूड को शामिल कर सकते हैं, जैसे अंडा, संतरा, दूध, दही, मशरूम, सोया मिल्क, मीट, मछली, साबुत अनाज आदि। मार्केट में Vitamin D के कैप्सूल भी उपलब्ध हैं, आप उन्हें भी डॉक्टर से कंसल्ट करके ले सकते हैं। दोस्तों, आप Vitamin D के इंजेक्शन भी लगवा सकते हैं या सप्लीमेंट भी ले सकते हैं। जो सप्लीमेंट कैप्सूल या टैबलेट्स के फॉर्म में होते हैं उनका सिर्फ 10 परसेंट ही हमारे ब्लड में ऑब्जर्व हो पाता है, क्योंकि कैप्सूल को पहले मुंह के द्वारा पेट में पहुंचाना होता है और वहां से वह सिर्फ 10 परसेंट ही ऑब्जर्व होकर हमारे ब्लड तक पहुंच पाता है। लेकिन आज मैं आपको जिस सप्लीमेंट के बारे में बताने जा रहा हूं उसे हमें मुंह के द्वारा पेट में नहीं ले जाना होता है, बल्कि उसे हम जीभ के नीचे नसों पर स्प्रे करते हैं और वहाँ से वह डायरेक्ट हमारी नसों के द्वारा हमारे ब्लड में ऑब्जर्व हो जाता है। इस प्रकार वह 90 परसेंट हमारी बॉडी में ऑब्जर्व होता है। उस सप्लीमेंट का नाम है Vestige Prime Absorbit vitamin D sublingual spray. इसको लेना बहुत ही आसान होता है। इसका आपको दिन भर में एक बार स्प्रे लेना है। दोस्तों, एक एडल्ट को प्रतिदिन 600 आईयू Vitamin D चाहिए होता है। इसके एक बार स्प्रे से आपको 600 आईयू Vitamin D मिल जाएगा। इसको लेने से पाँच मिनट पहले और 10 मिनट बाद तक कुछ भी खाना पीना नहीं है। इसकी एम आर पी पाँच सौ साठ रुपये है और डिस्ट्रीब्यूटर प्राइस चार सौ अस्सी रुपये है और पॉइंट वैल्यू सोलह है। तो दोस्तों, यह जानकारी Vitamin D के बारे में थी। अगर आपको यह मेरी जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और यदि चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। Thank you for watching. Wish you wealth.